ढोल नगाड़ों के साथ किया गया गणेश विसर्जन, अगले वर्ष फिर आने को कहा। गणेश चतुर्थी से घरों में विराजित गजानन गणेश को आज श्रद्धालुओं ने भारी मन से विदाई दी। भक्तों ने भगवान गणेश से अगले वर्ष फिर आने का आग्रह भी किया। गणपति वप्पा मोरिया अगले वर्ष तू जल्दी आ की गूंज के साथ भक्त आशान्वित थे। गणपति फिर आएंगे और उनके विघ्नों का नाश कर उनकी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। आज अनंत चतुर्दशी होने के कारण सभी जगह स्थापित गणेश भगवान विदा किए गए। हालांकि विदाई का यह क्रम कई दिनों से शुरू हो गया था। जसवंतनगर के मुख्य विसर्जन स्थल भोगनीपुर नहर के सिरहौल पुल पर दोपहर से लेकर शाम तक गणेश मूर्तियों का विसर्जन चलता रहा। एक अनुमान के अनुसार 100 से ज्यादा मूर्तियां विसर्जित की गईं। नगर के समाजसेवी सैफई महोत्सव के प्रबंधक वरिष्ठ पत्रकार वेदव्रत गुप्ता पत्रकार के टीचर्स कॉलोनी स्थित आवास पर विराजित साढ़े चार फुट ऊंची गणपति की मूर्ति एक रथ पर सवार होकर प्रोटोकॉल के तहत पहुंची तो बहुत सारे भक्त भावविह्वल हो गए। पूर्व ब्लॉक प्रमुख अनुज मोंटी यादव, डॉक्टर कैलाश यादव, राजवीर सिंह यादव, सौरभ गुप्ता, अनमोल गुप्ता, श्याम मोहन गुप्ता, हरिमोहन राजपूत, प्रमोद गुप्ता, सीमा गुप्ता, इंदिरा गुप्ता, दीपाव्रत गुप्ता आदि ने मूर्ति को जल प्रवाह कर गणेश जी को विदाई दी। विसर्जन स्थल वाले पुल पर चाकचौबंद पुलिस व्यवस्था थी। जसवंत नगर से City Today Samachar के लिए प्रदीप सिंह चौहान की रिपोर्ट।